मुख्यमंत्री जी की बात एसीएस नहीं मानते हैं तो ये समझा जा सकता है कि तंत्र कितना मजबूत हो। जनता की आवाज़, जनता का विश्वास तेजस्वी जी के नेतृत्व पर ही ये स्पष्ट रूप से सबको गूंज सुनाई दे रहा है। तीन तारीख के रैली के बाद बिहार के साथ साथ देश की राजनीति में एक बड़ा परिवर्तन देखने को मिलेगा और इंडिया के प्रति, इंडिया गठबंधन के प्रति, महागठबंधन के प्रति जनता का विश्वास और मजबूत रूप से सामने आएगा।
नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं DTW 24 news और मैं हूं आपके साथ दिव्या पांडे। इस वक्त हमारे साथ बात करने के लिए आरजेडी के प्रवक्ता एजाज अहमद हैं। अब उनसे ही बात करेंगे कि तेजस्वी यादव जो है आज जन विश्वास यात्रा पे निकले, आज पांचवा दिन उनकी यात्रा यात्रा होगी। आज यात्रा जो है आज नवादा, नालंदा और जहानाबाद, गया में पहुंचने वाली है उनकी यात्रा। और भरी मंच पर एक जिले में पहुंचे थे जहां तेजस्वी प्रसाद यादव मंच पे से संबोधित करते हुए उन्होंने कहा था कि हमारी ये माई की और बाप की पार्टी है। क्या कहिएगा इस पे? तेजस्वी यादव कहते हैं ये माई बाप की पार्टी है।
देखिए, तेजस्वी जी ने स्पष्ट कर दिया, माँ बाप का मतलब होता है कि समग्र सोच और सभी वर्गों, सभी जातियों, सभी समूहों को लेकर के चलने वाला सोच। उन्होंने स्पष्ट कहा कि बाप का मतलब होता है बहुजन, बी से ए से अगड़ा, ए से आधी आबादी या पी से पुअर। जब हम गरीब को लेकर के चलते हैं, जब हम अगड़े को लेकर के चलते हैं, जब हम आधी आबादी को लेकर के चलते हैं, जब हम बहुजन समाज को लेकर के चलते हैं, तो समग्र सोच हमारा स्पष्ट है। और जो मीडिया ने पहले से परसेप्शन खड़ा कर रखा था माई की पार्टी, चूँकि संकुचित करना चाह रहे थे, लेकिन जो ब्रॉड सोच हम लोगों का है, जो हम लोगों का हर वर्गों के प्रति सोच है, हर वर्गों के विकास को आयाम देने का जो हमने काम किया है, वो दिखता है, ये बताने की आवश्यकता नहीं। उसी को हमने स्पष्टता लोगों के बीच बताने का काम किया कि हम सभी के साथ चलने वाले हैं और सभी के जो विश्वास हमारे साथ हैं, उस विश्वास पर हम खरे उतरे हैं और आगे भी हम खरे उतरेंगे।
सम्राट चौधरी ने कहा है कि टू जी पार्टी है।
सम्राट चौधरी जी उसी टू जी के उपज हैं। उनके पिताजी सांसद रहे, मंत्री रहे, विधायक रहे, उनकी माताजी एमएलसी रही, विधायक रहे और अब वो दूसरी श्रृंखला में वो आ गए, तो टू जी वो भी हैं। वो दूसरे पर आरोप लगाने से पहले देख लेते कि हमारा घर शीशे का है। शीशे के घर जिसके होते हैं वो दूसरे पर पत्थर नहीं चलाते हैं, उनका ही नुकसान होता है। और जो सम्राट चौधरी जी बोलते रहे हैं वो परिवारवाद पर तो बोलने का कोई अधिकार ही नहीं रखते हैं, चूँकि वो परिवारवाद के ही उपज है।
वो कहते हैं हम परिवारवाद कहाँ करते हैं। उनका देखिए ना राबड़ी देवी थी, उससे लालू यादव रहे, अब तेजस्वी यादव है, तेज प्रताप यादव, वो खाली परिवारवाद कर रहे हैं।
भाई तो वो भी तो वही काम कर रहे हैं, उसी परिवारवाद से आए हैं और उसी के कारण उनको नाबालिग से बालिग बनाने का काम राष्ट्रीय जनता दल की ओर से किया गया। राष्ट्रीय जनता दल के पाठशाला के वो विद्यार्थी रहे हैं और उनको पता है कि राजनीति में इस तरह की बातें किसी भी दृष्टि से उचित नहीं है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी में चाहे अमित शाह हों, जैसा हो, चाहे राजनाथ सिंह हो, पंकज सिंह हो, चाहे सीपी ठाकुर हो, विवेक ठाकुर हो, चाहे नितिन नवीन हो, नवीन सिन्हा हो, इस तरह का एक श्रृंखला है। और परिवारवाद की बात जो करते हैं उनको बताना चाहिए कि डॉक्टर का बेटा जब डॉक्टर होता है, आईएएस का बेटा जब आईएएस होता है, इंजीनियर का बेटा जब इंजीनियर होता है, तो उसको लोग परिवारवाद नहीं मानते हैं। तो जब नेता का बेटा जनता के द्वारा चुन करके आए और जनता की स्वीकार्यता के बाद वो नेतृत्व करे तो उसको परिवारवाद का श्रृंखला में कैसे माना जा सकता है?
वो कह रहे हैं हम जनता के लिए काम करते हैं, उनकी तरह परिवारवाद के लिए नहीं पीछे मरते हैं।
भाई ये तो जनता के आवाज़ को आप सुन लीजिए ना, जनता की आवाज़, जनता का विश्वास तेजस्वी जी के नेतृत्व पर ही ये स्पष्ट रूप से सबको गूंज सुनाई दे रहा है। इसीलिए भारतीय जनता पार्टी और जनता दल यू एक साथ आने के बाद भी बेचैनी में है और उसी बेचैनी का परिणाम है कि वो मंत्रिमंडल का विस्तार नहीं कर रहे हैं। वो मंत्रिमंडल के विस्तार का जान रहे हैं नतीजा क्या होगा। इसीलिए जूतम पैजार की उन, उनके यहाँ स्थिति है। उनके यहाँ अब एक दूसरे के प्रति जो अविश्वास है, एक दूसरे के प्रति जो अविश्वास का माहौल बना है, उस माहौल से ये निकल नहीं सकते। इसीलिए इस तरह की राजनीति कर रहे हैं। और जनता और जनता का विश्वास तेजस्वी जी के नेतृत्व पर जितनी मजबूत ढंग से जनता के बीच से आवाज़ें आ रही है और वो दिख रही है, जब तेजस्वी जी हर ज़िले में जा रहे हैं तो जितनी बड़ी संख्या में नौजवान, छात्र, आम आवाम, महिलाएं, बच्चे, हर धर्म हर वर्ग के लोग आ रहे हैं। ये स्पष्टता हमारी सोच जो हमने विपक्ष में रहते हुए कहा था कि हम रोज़गार और नौकरी देंगे, उसको हमने सत्ता में आते ही पूरा किया। और डिप्टी सीएम रहते हुए जब पाँच लाख से ऊपर लोगों को नौकरियां दी, साढ़े चार लाख शिक्षकों को नियोजित जो थे उनको हमने राज्यकर्मी का दर्जा दिया और एक लाख पैंतीस हज़ार स्वास्थ्य कर्मियों की बहाली का नियुक्ति प्रक्रिया पूरी हो गई है, कैबिनेट से अप्रूवल हो गया है, लेकिन ये उसको पूरा नहीं करना चाहते। और टी आर ई थ्री और टी आर ई फोर का मामला हम लोग स्पष्टता आगे बढ़ा चुके थे, लेकिन अब ये देख रहे हैं कि हर दिन फॉर्म बढ़ाने भराने के नाम पर डेट बढ़ाते चले जा रहे हैं। तो ये जो सरकार है इसकी ना नीयत ठीक है ना नियति ठीक है। ये लोक को जिस तरह से समाप्त कर रहे हैं और लोकतंत्र को जिस तरह समाप्त कर रहे हैं वो स्पष्ट रूप से दिख रहा है। अब मुख्यमंत्री जी की बात एसीएस नहीं मानते हैं तो ये समझा जा सकता है कि तंत्र कितना मजबूत हो गया। जहाँ तंत्र मजबूत हो जाए वहाँ पर लोकतंत्र और लोकतंत्र की प्रक्रिया कहीं ना कहीं कमज़ोर पड़ जाती है। और आज मुख्यमंत्री असहाय महसूस कर रहे हैं उस एसीएस के सामने जिसके संबंध में ये कहते हैं कि ईमानदार है। भाई किस तरह का ईमानदार? जो अपने कर्तव्यों के प्रति ईमानदार नहीं हो, जो अनुशासन के प्रति ईमानदार नहीं हो। आप शिक्षकों पर तो चाबुक चला देते हो, लेकिन डीओ पर आज तक क्यों नहीं चाबुक चलाया? ये सोचनीय विषय है। और आप जब स्वयं कहीं ना कहीं मुख्यमंत्री के आदेशों का अवहेलना कर रहे हैं तो आप पर क्यों नहीं कार्रवाई हो? ये स्पष्टता सरकार की जो मंशा है, सरकार की जो सोच है कि अधिकारियों के माध्यम से, पदाधिकारियों के माध्यम से हम जनता पर दमन का चक्र चलाएं, जनता को परेशान करें और हम अपने स्तर से वाहवाही लूटें, ये दोहरी नीति नहीं चलने वाली है। दोहरी राजनीति करने वाली भारतीय जनता पार्टी और जनता दल यू जनता के बीच में एक्सपोज हो चुकी है। इसीलिए तेजस्वी जी को हर जगह जनता का विश्वास मिल रहा है, जनता का समर्थन मिल रहा है और एक बड़े समूह जो सामने आकर के बता रहे हैं कि रियल अगर कोई नेतृत्व में और नेतृत्व के प्रति विश्वास वाला नेता है तो उसका नाम तेजस्वी प्रसाद यादव है।
आनंद मोहन ट्वीट किए हैं कि वो अब से परिवारवाद तो पहले था ही, अब ससुरालवाद भी हो गया है, इस पे क्या कहिएगा?
देखिए देखिए जो वो बोल रहे हैं स्वयं वो भी परिवारवाद के ही राजनीति के पोषक हैं। वो अपने अपनी पत्नी को, अपने बेटा को, फिर अगली अगली बार भाई किसी को भी कीजिए राजनीति में।
साधु यादव को भी उसमें ये किए हैं।
देखिए जो भी आते हैं ना वो अपने कार्यों से और जनता के समर्थन के बाद आते हैं, लेकिन आप इस तरह की बात करके स्वयं को ही कटघरे में खड़ा कर लिए हैं, स्वयं पर प्रश्नवाचक चिन्ह लगा दिए हैं और जो स्वयं प्रश्नों के घेरे में खड़ा हो वो इस तरह की बयानबाजी करता हो तो ये हास्यास्पद स्थिति है और ऐसे लोगों के बयान का जवाब जनता स्वयं दे देगी।
तीन तारीख को महारैली निकलने वाला पटना के गांधी मैदान में, क्या अनुमान लगा सकते हैं कि उस दिन जनता की समर्थक का भीड़ कितना होगा?
देखिए तीन तारीख के रैली के बाद बिहार के साथ साथ देश की राजनीति में एक बड़ा परिवर्तन देखने को मिलेगा और इंडिया के प्रति, इंडिया गठबंधन के प्रति, महागठबंधन के प्रति जनता का विश्वास और मजबूत रूप से सामने आएगा। और ये गांधी मैदान में रैली नहीं होगा बल्कि पूरे पटना में रैली होगा। और लालू जी जब भी आह्वान करते हैं, तेजस्वी जी जब भी आह्वान करते हैं, महागठबंधन के नेता जब भी आह्वान करते हैं तो जनता और जनता का जो समर्थन है वह स्पष्ट रूप से पटना और बिहार में दिखता है, ये बताने की आवश्यकता नहीं है।
तो आप लोगों ने सुना साफ तौर पे एजाज अहमद अपनी बातों को रखा, और आप लोग क्या सोचते हैं हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। आप लोग देख रहे थे DTW 24 news। धन्यवाद।